मेरे प्रिय दोस्तों नमस्कार, आज फिर से ITI GYAN TUBE में आपको स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोगों ने आपको कास्ट आयरन के जो टाइप्स के बारे में जानेंगे। पिछले वीडियो में हम लोगों ने कास्ट आयरन के आपको कैसे तैयार किया जाता है और कौन से भट्टी से तैयार किया जाता है उस भट्टी के बारे में बारीकी से हम लोग समझे। और इस वीडियो के माध्यम से हम लोग समझेंगे कि कास्ट आयरन के जो टाइप्स होते हैं वह कास्ट आयरन के टाइप्स में वह क्या-क्या आपको समझे कि आपको कैसे उपयोग करते हैं, वह आपको कौन से रंग के होते हैं, ठीक है, और इस तरह से आपको उसमें कार्बन कितने परसेंट होते हैं विभिन्न टाइप्स में, ठीक है, ये सभी इत्यादि मैटर को हम उसके बारे में जानेंगे, ठीक है। चलिए तो इसके बारे में जान लेते हैं कि आप कौन-कौन से आपको कास्ट आयरन के टाइप्स होते हैं उसके बारे में जानते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर ले, शेयर करें, सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए और आप इसका लाभ उठाएं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको ध्यान देना है, बारीकी से आपको ध्यान देना है और यह आपको इस वीडियो में आप जरूर कमेंट जरूर करें ताकि नए वीडियो का हम आप शूट करें तो उसको आपको अच्छी तरह हम उसको समझा सके, ठीक है। चलिए तो हम आपको स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में और ध्यान देना है, बारीकी से ध्यान देना है। जैसे कि आप यहाँ ध्यान दे रहे हैं कि आपको यहाँ जो बोर्ड पे नोट कर चुके हैं कि यह कौन-कौन से आपको टाइप्स होता है कास्ट आयरन का, ठीक है। जैसे Types Of Cast Iron, जो कास्ट आयरन के प्रकार कौन-कौन से होते हैं वो सभी को नोट कर चुके हैं। जैसे आप यहाँ ध्यान देंगे कि grey cast iron, white cast iron, motled cast iron, ठीक है, malleable cast iron, alloy cast iron, chilled cast iron और नोडुलर कास्ट आयरन। ये सभी कास्ट आयरन के हम आपको टाइप्स आपको नोट कर चुके हैं, इसको आप नोट कर लेंगे, ठीक है। और प्रत्येक कास्ट आयरन के जो टाइप्स को प्रत्येक के बारे में जानेंगे कि वह क्या है, ठीक है। उसका टाइप्स जो बना कास्ट आयरन के आपको जान रहे हैं कि कास्ट आयरन क्या है। तो कास्ट आयरन जो होता है पिग आयरन से तैयार किया जाता है cupolafurnace में डालकर और पिग, पिग आयरन को cupolafurnace में डालकर और कास्ट आयरन को तैयार किया जाता है, ठीक है। तो कास्ट आयरन में जो अशुद्धियाँ होता है वह पिग आयरन की अपेक्षा कम होता है, ठीक है। और कास्ट आयरन की जो अपेक्षा जो अशुद्धियाँ जो होता है ज़्यादा होता है आपको पिग आयरन में, ठीक है। तो पिग आयरन भी समझ रहे हैं कि आपको पिछले जो वीडियो हम शूट किए थे तो उसके में बताए थे कि आपको ब्लास्ट फर्नेस से पिग आयरन को तैयार किया जाता है, ठीक है। ब्लास्ट फर्नेस से पिग आयरन को तैयार किया जाता है, उसके बारे में अच्छी तरह हम लोग जाने थे। लेकिन इस वीडियो में क्या जानेंगे कि आपको कास्ट आयरन के बारे में जानेंगे। पिछले वीडियो में भी हम शूट किए थे तो उसमें बताए थे कि कास्ट आयरन के फर्नेस जो होता है cupolafurnace, उसके बारे में चर्चा किए थे, ठीक है। लेकिन अब है कि कास्ट आयरन के टाइप्स जो होता है वह कास्ट आयरन के टाइप्स के जो भिन्न भिन्न जो आपको उपयोगी उपयोगी मैटर है उस सभी को जानेंगे और जो क्वेश्चन आता है उसके बारे में अच्छी तरह जानेंगे, ठीक है। चलिए आपको देखेंगे कि किस तरह से आपको इसमें कौन कौन से मैटर होते हैं। तो पहले आपको यह टाइप्स जान गए कि यह कौन कौन से टाइप्स होता है, ठीक है। इस टाइप्स को जानने के बाद आपको क्या ध्यान देना है कि यह Grey Cast Iron के बारे में आप जानिए कि Grey Cast Iron जो होता है वह क्या होता है, ठीक है। तो Grey Cast Iron के बारे में आपको पता होना चाहिए कि यह Grey Cast Iron जो देख रहे हैं आप, यह आपको ग्रे रंग ग्रे रंग या ब्राउन रंग की होती है, ठीक है। इसी कारण इसका नाम भी रखा गया आपको Grey Cast Iron. और यह सबसे अधिक उपयोग होने वाले यह कास्ट आयरन है, सबसे अधिक उपयोग होने वाले यह कास्ट आयरन आपको Grey Cast Iron होता है, ठीक है। उसको बाद है कि इसमें जो होता है कार्बन की परसेंटता जो होता है आपको Grey Cast Iron में तीन परसेंट से चार परसेंट आपको होता है, ठीक है। इसमें कार्बन की परसेंटता आपको कितना होता है, तीन परसेंट से चार परसेंट आपको होता है कार्बन की परसेंटता, तीन परसेंट से आपको चार परसेंट कार्बन की परसेंटता होता है, जिसमें जिसमें आपको फ्री कार्बन, ठीक है, जिसमें फ्री कार्बन और कंबाइंड कार्बन आपको अलग अलग होता है, ठीक है। इस फ्री कार्बन आपको दो परसेंट से तीन परसेंट होता है, ठीक है। फ्री कार्बन फ्री कार्बन दो परसेंट से दो परसेंट से तीन परसेंट तक होता है। और कंबाइंड कार्बन जो होता है, Combined carbon एक परसेंट होता है, ठीक है। अब ध्यान देंगे कि आपको जो फ्री फ्री कार्बन और कंबाइंड कार्बन होता क्या है, ठीक है। फ्री कार्बन और कंबाइंड कार्बन होता क्या है, तो पता होना चाहिए कि धातु में कार्बन होता है और उस धातु से जब कार्बन को हम पृथक्करण कर उसको निकालते हैं तो दो से तीन परसेंट, जैसे कास्ट आयरन में, जैसे Grey Cast Iron में, Grey Cast Iron से जब कार्बन को हम निकालेंगे पृथक्करण कर, तो उसमें दो से तीन परसेंट ही कार्बन आपको बाहर आएगा। जो दो से तीन परसेंट जो बाहर आ गया उसको हम फ्री कार्बन कहते हैं। और उसको बाद जो कार्बन पृथक्करण करने के बाद भी उसमें एक परसेंट कार्बन बच जाता है जो नहीं निकाला जा सकता है, तो उसको बोलते हैं आपको कंबाइंड कार्बन, ठीक है। तो उस कंबाइंड कार्बन के भी बारे में आप समझ गए और फ्री कार्बन के भी बारे में आप समझ गए, ठीक है। तो आपको कार्बन के बारे में समझ गया कि कितना परसेंट कार्बन आपको होता है और फ्री कार्बन क्या है, कंबाइंड कार्बन क्या है, फ्री कार्बन कितना होता है, कंबाइंड कार्बन कितना होता है। उसके बाद हम समझेंगे, हम लोग उसके रंग के भी बारे में समझ गए कि रंग कितना होता है, ठीक है। तो रंग जो आपको जान रहे हैं कि रंग के बारे में कितना होता है, तो वह रंग जो होता है ग्रे ग्रे या आपको ब्राउन कलर की होता है, ठीक है। Grey Cast Iron जैसे अब उसके कलर से ही आपको क्या है, इसका नाम को आपको लिया जाता है Grey Cast Iron. इसका Grey Cast Iron या ब्राउन कास्ट आयरन भी कहते हैं, भूरा रंग के भी यह रंग होता है, ठीक है।
तो इस तरह से आपको उसके रंग के बारे में समझ गए। और यह पता होना चाहिए कि सबसे उपयोगी जितने आपको टाइप जो देख रहे हैं, इस सभी टाइप से उप-, सबसे अधिक उपयोग होने वाले जो कास्ट आयरन के टाइप होते हैं वह आपको Grey Cast Iron ही होता है। ठीक है, इसका उपयोग जो होता है पाइप, ठीक है, पाइप, सिलेंडर, मशीनों के वेड, फ्रेम इत्यादि बनाने में आपको इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, उसके बाद है इसका जो कास्ट आयरन के जो होता है, इस कास्ट Grey Cast Iron में आपको निकेल, क्रोमियम, वेनेडियम और तांबे के साथ मिलाकर आपको एक मेलिएबल कास्ट आयरन को रूप में बनाया जाता है। ठीक है, कहने का मतलब है कि वेल्ड जो आसानी पूर्वक इसको किया जा सकता है। ठीक है, वेल्ड आप समझ रहे हैं कि अस्थायी जोड़ होता है, वेल्ड जो होता है अस्थायी जोड़ होता है, जो वेल्ड भी किया जा सकता है आपको Grey Cast Iron को। लेकिन इसमें Grey Cast Iron को जब उसे वेल्ड करेंगे तो वेल्ड करने करते समय आपको इसको हीट करना पड़ेगा, हीटिंग क्रिया करना पड़ेगा, गर्म करना पड़ेगा। यदि गर्म नहीं होगा तो आपको ज्वाइंट जो करेंगे धातु के साथ वह आपको एक दूसरे में उसका अंतरात्मिक स्थान समाहित नहीं होगा और नहीं वह अच्छी तरह वेल्ड पकड़ेगा। ठीक है, तो इसको वेल्ड किया जा सकता है लेकिन धातु को आपको क्या करना पड़ेगा, गर्म करना पड़ेगा। ठीक है, तो यही आपको क्या है Grey Cast Iron का आपको यह मैटर है, Grey Cast Iron के बारे में यही आपको मैटर है। ठीक है, White Cast Iron के बारे में हम लोग जानते हैं कि White Cast Iron क्या है। ठीक है, तो White Cast Iron के बारे में जानेंगे, पहले हम समझ लेते हैं, इसको देख लीजिए। कास्ट आयरन में आपको White Cast Iron में, ठीक है, कार्बन कितना परसेंट होता है, तो दो से चार परसेंट आपको कार्बन होता है White Cast Iron में। ठीक है, आपको White Cast Iron में दो परसेंट से चार परसेंट आपको कार्बन होता है। ठीक है, इसमें मूल बातें यह मैटर को आपको दिमाग में रखना है, जिसमें जो कंबाइंड कार्बन जो होता है आपको अधिक होता है, और इसमें क्या देखे थे Grey Cast Iron में कि कंबाइंड कार्बन आपको कम होता है। Grey grey cast grey cast iron में कंबाइंड कार्बन कम और इसमें क्या है कि कंबाइंड कार्बन आपको अधिक होता है, या कोई निश्चित आपको अनुपात नहीं होता है उसमें अधिक का, ठीक है इसमें, लेकिन यह कंबाइंड कार्बन जो होगा वह आपको अधिक होगा। और फ्री कार्बन और कंबाइंड कार्बन के बारे में हम लोग समझ चुके हैं। ठीक है, तो White Cast Iron में आप देखें कि दो परसेंट से चार परसेंट आपको जो कार्बन होता है और उसमें जो कंबाइंड कार्बन जो होगा White Cast Iron में वह अधिक होगा। ठीक है, उसको बाद आपको इसका जो कलर जो होता है वो कौन से रंग की होती है, ठीक है, इसका कलर जो कौन से रंग की होती है White Cast Iron का, आपको तो सफ़ेद होता है, जो आपको नाम से ही वह White Cast Iron उसको कहा जाता है। ठीक है, White Cast Iron आपको White Cast Iron अर्थात उसका रंग जो क्या होगा, उजला होगा, श्वेत होगा, है ना, व्हाइट होगा। ठीक है, उसको बाद हम लोग समझते हैं कि यह जो होता है जो आपको Grey Cast Iron की अपेक्षा यह बहुत ही हार्ड होता है।
इस पर मशीनिंग करना मुश्किल होता है, ठीक है। Grey Cast Iron की अपेक्षा आपको यह हार्ड होता है, जिसके वजह से आपको इस पर मशीनिंग करना मुश्किल होता है, ठीक है। इस तरह से हम लोग समझ, आगे नेक्स्ट हम लोग जान, जानना चाहिए कि इसका जो उपयोग जो होता है कि मेन होल का जो ढक्कन जो बन, बनाया जाता है उसमें पानी के पाइप बनाने में, ठीक है, उसको बाद है बिजली के मेन स्विच को बनाने में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। इससे रॉट आयरन तैयार किया जाता है, ठीक है। उसके बाद है कि इसके वेल्ड नहीं किया जा सकता है, इससे रॉट आयरन तैयार किया जाता है, ठीक है। मुख्य मैटर यह है कि रॉट आयरन जो होता है आपको सबसे शुद्ध लोहा होता है और यह White Cast Iron से ही आपको रॉट आयरन तैयार किया जाता है। उसके बाद है इसको वेल्ड नहीं किया जाता है। आपको Grey Cast Iron में क्या है कि वेल्ड किया जाता है। क्यों वेल्ड किया जाता है कि उसमें अन्य मेटल, मेटल को मिलाने के बाद उसमें वेल्ड की गुण को आपको लाया जाता है, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है कि आपको इसको वेल्ड नहीं किया जा सकता है कि अन्य मेटल इसमें मिलाया नहीं जाता है। इससे आपको क्या होता है कि कास्ट आयरन तैयार करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। उसको बाद हम लोग समझेंगे कि आपको इससे जो तैयार किया जाता है, जो रॉट आयरन, रॉट आयरन आपको तैयार करता है, वेल्ड नहीं किया जा सकता है। लेकिन आपको इसमें क्या है कि एक और कास्ट आयरन आपको तैयार किया जाता है इसमें, जो उसको बोलते हैं चिल्ड कास्ट आयरन, ठीक है। इसको बोलते हैं चिल्ड कास्ट आयरन भी आपको तैयार किया जाता है। जो इसमें आप ध्यान दे रहे हैं कि White Cast Iron से आपको चिल्ड कास्ट आयरन भी आपको तैयार किया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग समझ गए कि आपको क्या-क्या आपको कास्ट आयरन में होता है, कौन से White Cast Iron में क्या-क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बढ़ेंगे आपको motled cast iron. Motled cast iron के बारे में हम लोग जानते हैं। तो मोटल्ड कास्ट आयरन में पता होना चाहिए कि आपको grey cast iron and white cast iron, grey cast iron and white cast iron के दोनों का आपको मिश्रण होता है आपको मोटल्ड कास्ट आयरन, ठीक है। Grey cast iron and white cast iron के दोनों का मिश्रण होता है आपको मोटल्ड कास्ट आयरन, ठीक है। इसमें जो होता है free carbon and combined carbon दोनों बराबर होता है, ठीक है। Free carbon and combined carbon दोनों बराबर होता है। और इसमें जो होता है इसका जो उपयोग जो होता है आसानी से मशीनिंग किए हुए, किए जाने वाले पार्टों पे किया जाता है। जो इसका उपयोग जो किया जाता है आसानी से मशीनिंग किए जाने वाले पार्टों पे किया जाता है, ठीक है। और उसको बाद है कि इसका जो पार्ट पर जो किया जाता है आसानी से, इसका हार्डनेस और स्ट्रेंथ, ठीक है, हार्डनेस मतलब कठोरता और आपको दबाव शक्ति जो होता है, एक स्ट्रेंथ जो होता है, उसको सहन करने की क्षमता उसमें बनी रहे, ठीक है। तो यही आपको होता है मोटल्ड कास्ट आयरन। जो मुख्य रूप से आपको याद रखने की मैटर है कि वह कैसे तैयार किया जाता है, तो आपको grey cast iron and white cast iron को मिश्रण से आपको तैयार किया जाता है। और इसमें जो होता है आपको free carbon and combined carbon की मात्रा आपको समान होता है, ठीक है। उसको बाद उसी तरह से इसका जो उपयोग जो होता है, इसीलिए इसका उपयोग जो किया जाता है आपको आसानी से मशीनिंग किए जाने के लिए, आपको मशीनिंग पार्ट पे वैसे मशीन पार्ट जो आसानी से मशीनिंग किया जा सके, ठीक है, और उसको मशीनिंग किया भी जा सके और हार्डनेस भी बनाए रखे और स्ट्रेंथ भी आपको बनाए रखे, ठीक है। तो ये सभी गुण आपको मोटल्ड कास्ट आयरन में होता है और इसका उपयोग उसी तरह से आपको किया जाता है। देखिए यह वीडियो आपको ज़्यादा लंबा भी नहीं हो, ठीक है, इसलिए आपको जो चार बच रहा है, जो कास्ट आयरन का जो टाइप्स में जो चार बच रहा है जो आप देख रहे हैं, इसमें जो मेलेबल कास्ट आयरन, ठीक है, alloy cast iron, chilled cast iron और नोडल कास्ट आयरन, इस चारों का आपको नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। इस वीडियो में आपको यह आपको तीन कास्ट आयरन के बारे में जाने और उसके टाइप्स के बारे में जान गए, ठीक है। और इस वीडियो में आपको क्या करेंगे कि इस वीडियो को लाइक कर ले, शेयर करें, सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए और आप इसका लाभ उठाए। Bye bye, take care.